नमस्कार, VKBNews की खास, सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जाते जाते साल ने फिल्मी दुनिया को फिर से रुला दिया है। अभिनेता व मशहूर कॉमेडियन मुश्ताक मर्चेंट का निधन हो गया है। मुश्ताक ने सड़सठ की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। वहीं महाराष्ट्र की स्कूली शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। उन्होंने उन तमाम लोगों से भी गुजारिश की है कि जो भी बीते कुछ दिनों में उनसे मिले हैं वह भी अपना ध्यान रखें। इस बीच महाराष्ट्र विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आज आखिरी दिन है, लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इस शीतकालीन सत्र में विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव नहीं किया जाएगा। उधर बीएमसी ने तय किया है कि सिंगापुर की तर्ज पर ट्री वॉक बनाएगी। यह मलाबार पहाड़ी पर स्थित कमला नेहरू उद्यान के पास बनाया जाएगा। इसके अलावा चर्चा में मुंबई नासिक Nagpur और मुंबई पुणे रूट भी है, जहां बुलेट ट्रेन कॉरिडोर के लिए डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंतिम स्वरूप पर काम चल रहा है। बताया जा रहा है भूमि अधिग्रहण के कारण हर बार परेशानी सामने आ रही है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
सिनेमा जगत के गलियारों से एक बुरी खबर सामने आई है। अभिनेता व मशहूर कॉमेडियन मुश्ताक मर्चेंट का निधन हो गया है। मुश्ताक ने सड़सठ की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। बीते लंबे वक्त से डायबिटीज की बीमारी से पीड़ित मुश्ताक ने मुंबई के होली फैमिली अस्पताल में अपनी आखिरी सांस ली। मुश्ताक ने कई सालों पहले सिनेमा की दुनिया को अलविदा कह दिया था और मुंबई के बांद्रा में रहते थे। अभिनेता मुश्ताक ने सीता और गीता, हाथ की सफाई, जवानी दीवानी, शोले और सागर जैसी फिल्मों में अपने अभिनय का हुनर दिखाया था। मुश्ताक ने अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र स्टारर फिल्म शोले में एक नहीं बल्कि दो किरदार निभाए थे। मुश्ताक ने एक ट्रेन ड्राइवर का और दूसरा फिल्म के मशहूर गाने ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे में उस शख्स का किरदार निभाया था जिसकी मोटरसाइकिल जय और वीरू ने चुरा ली थी। बहरहाल मुश्ताक को मुंबई के ऑल इंडिया इंटर कॉलेज में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था। इसके साथ ही उन्हें तीन साल तक बेस्ट राइटर और डायरेक्टर का अवार्ड भी मिल चुका है। बताया जा रहा है कि मुश्ताक ने एक्टिंग के साथ ही साथ प्यार का साया, लाड साहब, सपने साजन के और गैंग जैसी कुछ फिल्मों के स्क्रीन प्ले भी लिखे थे, लेकिन लंबे वक्त से सिनेमाई दुनिया में सक्रिय नहीं थे। मुश्ताक ने 16 साल पहले सिनेमा को अलविदा कह दिया था।
महाराष्ट्र की स्कूली शिक्षा मंत्री वर्षा गायकवाड़ कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। यह जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट करके दी है। मंत्री महोदया ने ट्वीट में लिखा है कि उन्हें कोरोना के सौम्य लक्षण हैं, लिहाजा उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। साथ ही उन्होंने उन तमाम लोगों से भी गुजारिश की है कि जो भी बीते कुछ दिनों में उनसे मिले हैं
वह भी अपना ध्यान रखे। राज्य में बढ़ते कोरोना मरीजों की संख्या ने सरकार की चिंता एक बार फिर बढ़ा दी है। पिछले 20 दिनों में एक्टिव रोगियों की संख्या 50 फीसदी बढ़ी है, जबकि पिछले 6 दिनों में रोगियों की संख्या में 3 गुना वृद्धि हुई है। इससे निपटने के लिए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कोरोना नियमों का पालन कड़ाई से करने के लिए कहा है। साथ ही स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया है कि टीकाकरण के काम पर गति दें। सोमवार को मंत्रिमंडल की बैठक में मंत्रियों ने मरीजों की बढ़ती संख्या पर लगाम लगाने की मांग की है। बैठक में स्वास्थ्य विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव डॉक्टर प्रदीप व्यास ने वर्तमान स्थिति की विस्तृत जानकारी दी। उन्होंने मंत्रियों को बताया कि 8 दिसंबर को राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या 6200 थी, जो बढ़कर 10,000 तक जा पहुंची है। राज्य में पॉजिटिव रेट एक दशमलव शून्य छह प्रतिशत है। कैबिनेट बैठक में प्रेजेंटेशन देते हुए डॉक्टर व्यास ने कहा कि जनवरी के मध्य में कोविड के एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़ सकती है। महाराष्ट्र विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आज आखिरी दिन है, लेकिन सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इस शीतकालीन सत्र में विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव नहीं किया जाएगा। दरअसल इस मामले में राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी की तरफ से ग्रीन सिग्नल न मिलने की वजह से चुनाव न करवाने का फैसला लिया गया है। राज्यपाल की सहमति हासिल करने के लिए महाविकास आघाड़ी सरकार के घटक दलों के नेताओं ने महाराष्ट्र के गवर्नर से मुलाकात की थी। हालांकि इसके बाद भी राजभवन की तरफ से कोई अधिकारी जवाब नहीं मिल पाया है। सरकार की तरफ से राज्यपाल महोदय को 4 पत्र लिखने के बावजूद अनुमति नहीं दी गई। जानकारी के मुताबिक राज्यपाल ने भी सरकार को पत्र लिखकर कुछ तकनीकी खामियों का जिक्र किया था। शायद इसी वजह से इस चुनाव को अनुमति नहीं दी गई है। महाराष्ट्र कांग्रेस ने अपने तमाम विधायकों को व्हिप जारी कर विधानसभा में हाजिर रहने के लिए कहा था। हालांकि राज्यपाल की मंजूरी न मिलने के चलते अब यह चुनाव इस अधिवेशन में संभव नहीं है। फिलहाल सरकार इसे अगले साल फरवरी माह के होने वाले विधानसभा सत्र में करवाने का प्रयास करेगी। बीएमसी सिंगापुर की तर्ज पर ट्री वॉक बनाएगी। यह मलबार पहाड़ी पर स्थित कमला नेहरू उद्यान के पास बनाया जाएगा। ट्री वॉक करते समय मुंबई करो और पर्यटकों को सिंगापुर की झलक जरूर देखने को मिलेगी। इस प्रोजेक्ट पर बीएमसी 17 करोड़ तिहत्तर लाख रुपए खर्च करेगी। बीएमसी से मंजूरी मिलने के बाद एक साल के भीतर इस प्रोजेक्ट को पूरा करने की योजना है। इस ट्री वॉक में पारदर्शी शीशा नागरिकों को पेड़ों पर चलने का एहसास कराएगा। हर 150 मीटर पर बैठने का इंतजाम होगा। गिरगांव चौपाटी के ऊपर मलबार पहाड़ी पर लोग पैदल सीढ़ियों से चढ़कर जाते हैं। कुछ लोग सड़क के जरिए गाड़ियों से वहां जाते हैं, लेकिन पैदल सीढ़ियों के जरिए वहां जाने वालों की संख्या ज्यादा है। इसमें मुंबईकरों के साथ पर्यटक भी शामिल है। बीएमसी ने यही ट्री वॉक बनाने की योजना बनाई है। बीएमसी ने इस प्रोजेक्ट के लिए 12.66 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया था, लेकिन कंपनी का कहना था कि यह प्रोजेक्ट कम समय में तेजी से पूरा करना है। साथ ही पहाड़ी पर काम करना काफी मुश्किल होता है। प्राकृतिक आपदा के समय नुकसान होने पर 5 वर्ष तक इसकी मरम्मत भी करनी है। ऐसे कई कारणों से खर्च बढ़ जाएगा। आखिरकार बीएमसी के साथ कई दौर की बैठकों के बाद कंपनी 17.73 करोड़ रुपए में ट्री वॉक प्रोजेक्ट करने पर तैयार हो गई है।
देश भर में हाई स्पीड रेल के कॉरिडोर बढ़ाने के लिए पिछले बजट में कुछ रूट की घोषणा हुई थी। इनमें से महाराष्ट्र में मुंबई नासिक Nagpur और मुंबई पुणे रूट तय किया गया है। इन दोनों कॉरिडोर के लिए डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अंतिम स्वरूप पर काम चल रहा है। मुंबई से Nagpur के बीच चल रहे समृद्धि महामार्ग का काम अंतिम चरण में है। इस नए महामार्ग का काम काफी तेजी से हुआ है। अब हाई स्पीड रेल के लिए भी इसी मार्ग को चुना गया है। सूत्रों के अनुसार डीपीआर में समृद्धि मार्ग से सटकर हाई स्पीड कॉरिडोर बनाने ब्लूप्रिंट तैयार हुआ है। सात सौ सड़सठ किलोमीटर की इस रूट में कुल 14 स्टेशन प्लान हुए हैं। मार्च 2021 में इसका हवाई सर्वे किया गया था। शाहपुर, इगतपुरी, नासिक, सिन्नर, शिरडी, औरंगाबाद, जालना, मेहकर, मालेगांव, जहांगीर, कारंजा, पुलगांव, वर्धा, खापरी और Nagpur स्टेशनों को डीपीआर में शामिल किया गया है। इस रूट पर यात्रा का समय चार घंटा बताया जा रहा है। इस कॉरिडोर पर कुल पंद्रह टनल बनाई जाएंगी। सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र में किसी भी प्रोजेक्ट के लिए भूमि अधिग्रहण बड़ा ही जटिल काम है। यहाँ पंद्रह से बीस सालों से रेलवे लाइन पर बनने वाले ब्रिज के लिए अप्रोच नहीं मिलती, इसलिए ट्रैक क्रॉस करने वाली फाटक बंद नहीं होती। मौजूदा high speed train Mumbai Ahmedabad के लिए गुजरात में जहां अट्ठानवे दशमलव पाँच प्रतिशत जमीन मिल चुकी है, वहीं महाराष्ट्र में केवल चौवालीस प्रतिशत का अधिग्रहण हुआ है। बहरहाल मुंबई Nagpur, मुंबई पुणे या Mumbai Hyderabad high speed rail project किसी सपने से कम नहीं।
महात्मा गांधी पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने वाले अधिकारी को निलंबित कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में पदस्थापित खाद्य विभाग के इस अधिकारी ने हालांकि बाद में माफी मांग ली। इसी बीच एक अहम जानकारी है कि पीएम मोदी इन दिनों ऐसी कार का इस्तेमाल कर रहे हैं जिस पर धमाके या गोलियों का कोई असर नहीं होता है, यहाँ तक कि खिड़कियों को बुलेट से खरोंच तक भी नहीं आता। उधर सौरव गांगुली के फिर से कोरोना पॉजिटिव होने की खबर है। उन्हें कोलकाता के वुडलैंड अस्पताल में भर्ती किया गया है। तो केंद्र सरकार ने पंद्रह से अठारह साल के बच्चों के लिए कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के साथ-साथ फ्रंटलाइन वर्कर्स और साठ साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए बूस्टर डोज पर आधिकारिक दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इसके अलावा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना दिवस कार्यक्रम में अजीबोगरीब घटना हुई है। सोनिया गांधी ने पार्टी हेडक्वार्टर में जब झंडा फहराने के लिए रस्सी खींची तो सही से बंधे न होने की वजह से झंडा ही नीचे गिर गया। जाने देश की सारी खबरें हमारे साथ।
छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में खाद्य विभाग के एक अधिकारी ने महात्मा गांधी पर आपत्तिजनक टिप्पणी की है। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण संचालनालय के अधिकारी संजय दुबे का निलंबित आदेश जारी कर दिया गया है। इसके बाद ये मामला अब राजनीतिक रूप ले रहा है।
बीजेपी नेता बृजमोहन अग्रवाल ने संजय दुबे के निलंबन पर कांग्रेस सरकार को घेरा है। सहायक खाद्य अधिकारी संजय दुबे ने सोशल मीडिया पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को लेकर टिप्पणी में लिखा है कि गांधी कोई राष्ट्र नहीं है, न ही इस देश का बहुमत उनको राष्ट्र का पिता मानता है। राष्ट्रपिता भी कोई संवैधानिक पदवी नहीं है। देश को अपनी लाश पर विभाजन की बात कहने वाले ने ही देश को दो भागों में बंटवा दिया। लाखों देशवासियों की हत्या का जिम्मेदार वही व्यक्ति है। हालाँकि निलंबन आदेश के बाद सहायक खाद्य अधिकारी संजय दुबे ने पलटते हुए कहा कि मेरे मन में राष्ट्रपिता के प्रति पूर्ण सम्मान है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी अपने आप में एक दर्शन है। मैंने पूर्व में भी महात्मा गांधी पर आलेख लिखा है। मैं स्वयं को आहत महसूस कर रहा हूँ। किसी भी व्यक्ति की भावना आहत हुई है तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। फेसबुक में जो पोस्ट हुआ है उसे डिलीट कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि शासन ने निलंबन आदेश जारी किया है, इसे लेकर स्पष्टीकरण दिया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफिले में एक और शानदार बुलेट प्रूफ कार शामिल हो गई है। पीएम को हाल ही में इस नई मर्सिडीज मेबैक एस सिक्स फिफ्टी में बैठा देखा गया था, जब वह रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से मिलने हैदराबाद हाउस पहुँचे थे। इसे रेंज रोवर वोग और टोयोटा लैंड क्रूजर से अपग्रेड किया गया है। सुरक्षा के लिहाज से इसमें जबरदस्त फीचर्स जोड़े गए हैं। धमाके या गोलियों का भी इस कार पर कोई असर नहीं होता है। ये car 6 litre twin turbo V12 engine से लैस है। इसकी अधिकतम स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे की है। इसकी बॉडी और विंडो स्टील कोर बुलेट का भी सामना कर सकते हैं। इसमें बैठा शख्स केवल 2 मीटर दूर किए गए 15 किलोग्राम टीएनटी विस्फोट से भी सुरक्षित रह सकता है। खिड़की का इंटीरियर पॉलीकार्बोनेट से कोट किया गया है, जो अतिरिक्त सुरक्षा देता है। गैस अटैक की स्थिति में केबिन को एक अलग एयर सप्लाई की व्यवस्था की गई है। कार के टैंक को भी कुछ इस तरह से सुरक्षित किया गया है, जिससे आपात स्थिति में वह छेद को अपने आप सील कर ले। इसे उसी सामग्री से बनाया गया है जिसका इस्तेमाल बोइंग के अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर में होता है। टायर्स भी खास है, जो किसी नुकसान में भी चलते रहेंगे। भारतीय क्रिकेट बोर्ड के मुखिया और पूर्व कप्तान सौरव गांगुली कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। संक्रमित पाए जाने के बाद से गांगुली आइसोलेट हो गए हैं। गांगुली को कोलकाता के वुडलैंड अस्पताल में भर्ती किया गया है। देश भर में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते खतरे के बीच ये खबर टेंशन देने वाली है, क्योंकि उनपचास वर्षीय सौरव गांगुली को वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी है। ये साल सौरव गांगुली के लिए स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से अच्छा नहीं रहा। जनवरी से अब तक वह तीसरी बार अस्पताल में भर्ती हो चुके हैं। जनवरी 2021 में उन्हें सीने में दर्द के बाद एंजियोप्लास्टी से गुजरना पड़ा था, यानी साल के पहले और अंतिम महीने में उन्हें अस्पताल में भर्ती होना पड़ा। हमेशा डॉक्टर्स की ही देख रेख में रहे। सूत्रों ने बताया कि काम के प्रेशर में लगातार यात्रा कर रहे सौरव को सोमवार की रात एहतियात के तौर पर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। जाँच में उनका आरटीपीसीआर टेस्ट पॉजिटिव आया था। उन्हें दवा दी गई है और उनकी हालत स्थिर है। उनके संपर्क में आए लोगों की जानकारी जुटाई जा रही है। बता दें कि उनके बड़े भाई स्नेहाशीष गांगुली भी इस साल कोरोना संक्रमण का शिकार हुए थे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की थी कि 15 से 18 आयु वर्ग के बच्चों को 3 जनवरी से कोविड 19 के टीके मिलने शुरू हो जाएंगे। अब केंद्र सरकार ने 15 से 18 साल के बच्चों के लिए कोविड 19 टीकाकरण के साथ साथ फ्रंटलाइन वर्कर्स और 60 साल से अधिक उम्र के लोगों के लिए एहतियाती खुराक पर आधिकारिक दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। साथ ही कहा है कि 10 जनवरी से चुनिंदा समूहों को बूस्टर शॉट दिए जाएंगे। सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार 15 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को 3 जनवरी से कोवैक्सीन की खुराक दी जाएगी, जिसे डीसीजीआई ने हाल ही में मंजूरी दी थी। इसके अलावा प्रधानमंत्री की घोषणा के मुताबिक 10 जनवरी से वैक्सीन की दोनों खुराक ले चुके हेल्थ और फ्रंटलाइन वर्कर्स के साथ साथ गंभीर बीमारी से जूझ रहे 60 वर्ष से अधिक आयु के लोगों को प्रिकॉशन यानी बूस्टर डोज दी जाएगी। 60 वर्ष और उससे अधिक उम्र के लोगों को डॉक्टर की सलाह पर बूस्टर शॉट दिया जाएगा। दिशा निर्देश के मुताबिक दूसरी खुराक के 9 महीने बाद ही बूस्टर खुराक ली जा सकती है। जो लोग इस एहतियाती खुराक यानी बूस्टर शॉट्स के लिए पात्र हैं, उन्हें अपने मौजूदा कोविन अकाउंट के माध्यम से रजिस्ट्रेशन कराना होगा। वहीं 15 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों को भी कोविन पोर्टल पर पंजीकरण कराना होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आज यानी 28 दिसंबर को अपना 137वां स्थापना दिवस मना रही है। इस मौके पर पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी सहित कई वरिष्ठ नेता कांग्रेस मुख्यालय पर पहुंचे। सोनिया गांधी ने पार्टी हेडक्वार्टर में जब झंडा फहराने के लिए रस्सी खींची तो सही से बंधे न होने की वजह से झंडा ही नीचे गिर गया। हालांकि झंडा जमीन पर नहीं गिरा और बाद में बिना झंडा फहराए ही हालांकि झंडा जमीन पर नहीं गिरा और बाद में बिना झंडा फहराए ही राष्ट्रगान गाया गया। खबरों के मुताबिक झंडा फहराए जाने की कवायद जारी रही। पोल पर चढ़ने की दो बार नाकाम कोशिश की गई। इसके बाद दूसरा छोटा पोल लाया गया और फिर सीढ़ी लगाई गई। काफी मशक्कत के बाद पोल पर झंडा लगाया जा सका और सोनिया गांधी ने फिर से झंडा फहराया। हालांकि इससे पहले ही सोनिया गांधी, पवन बंसल और केसी वेणुगोपाल ने मिलकर पार्टी के झंडे को कुछ देर के लिए हाथ में पकड़ा। बता दें कि लगातार दो लोकसभा चुनाव हारने और राज्य में क्षेत्रीय दलों के आगे प्रभावहीन हो रही कांग्रेस स्थापना दिवस के साथ ही नए सिरे से खुद को मजबूती देने जा रही है। समिति के सदस्यों के मुताबिक पार्टी देश भर में जनता तक पहुंचने के लिए एक ट्रेनिंग अभियान पहले ही शुरू कर चुकी है। जिला और ब्लॉक स्तर तक करीब 5,500 ट्रेनर तैयार किए जा रहे हैं, जो नुक्कड़ प्रवक्ता की भूमिका में चाय की दुकानों और अन्य पब्लिक जगहों पर समाज में होने वाली बहस में पार्टी का पक्ष रखने को तैयार है।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया में बच्चों पर हमला बोल दिया है। जी हां, न्यूयॉर्क सिटी और आसपास के क्षेत्रों में अस्पताल में भर्ती होने वाले बच्चों की संख्या 4 गुना बढ़ गई है। तो मोदी सरकार के अनुरोध पर पंजाब के लुधियाना कोर्ट में बम विस्फोट के मामले के मास्टरमाइंड जसविंदर सिंह मुल्तानी को जर्मनी में गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी बीच यूएई ने एक गैर मुस्लिम कपल के लिए पहला सिविल मैरिज लाइसेंस जारी किया है। माना जा रहा है कि छवि सुधारने के प्रयासों के तहत यह कदम उठाया गया है। उधर पाकिस्तान ने हरिद्वार में आयोजित एक सम्मेलन में अल्पसंख्यकों पर खिलाफ हिंसा भड़काने के लिए इरादों से दिए गए नफरत भरे भाषणों पर चिंता व्यक्त की है। इसके अलावा पाकिस्तान की सेना ने लंदन में रह रहे नवाज शरीफ से एक सीक्रेट डील की है। कहा जा रहा है कि मौजूदा प्रधानमंत्री इमरान खान को वह हर हाल में हटाना चाहती है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
न्यूयॉर्क और कैलिफोर्निया में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट ने बच्चे पर हमला बोल दिया है। न्यूयॉर्क सिटी और आसपास के मेट्रो क्षेत्रों में हाल ही के सप्ताह में बच्चों में संक्रमण के बाद अस्पताल में भर्ती होने वालों की संख्या चार गुना बढ़ गई है। मुश्किल यह है कि अस्पताल में भर्ती होने वाले इन बच्चों में से अधिकतर ऐसे हैं जिन्हें टीका नहीं लगा है। इसमें पाँच से ग्यारह वर्ष के बच्चों की संख्या अधिक है। अभिभावकों से अपील की गई है कि बच्चों को जल्द से जल्द टीका लगवाएं, क्योंकि संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि कैलिफोर्निया से पहले ओमिक्रॉन की लहर ने न्यूयॉर्क को अपनी चपेट में लिया है। बच्चे इसके आसान शिकार बन रहे हैं। राष्ट्रपति जो बाइडन के chief medical adviser doctor Anthony Fauci ने अपील की है कि लोग बंद स्थानों पर होने वाली पार्टियों या समारोह में न जाएं, जहां आपको पता नहीं है कि किसे टीका लगा है और किसे नहीं। कम लोगों के साथ घर पर ही उत्सव मनाएं, जहां सभी को एक दूसरे की टीकाकरण की स्थिति पता हो। कोरोना के जनक माने जाने वाले चीन के शियान में सख्ती और बढ़ा दी गई है। प्रशासन ने सोमवार से लोगों को शहर के भीतर आने जाने पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। पंजाब के लुधियाना कोर्ट में बम विस्फोट के मामले के मास्टरमाइंड जसविंदर सिंह मुल्तानी को जर्मनी में गिरफ्तार कर लिया गया है। मोदी सरकार के अनुरोध पर उसकी गिरफ्तारी इरफुर्ट इलाके से की गई। जसविंदर सिंह प्रतिबंधित सिख फॉर जस्टिस से जुड़ा हुआ था। वह दिल्ली और मुंबई के भी आतंकी हमले की साजिश रच रहा था। सिख फॉर जस्टिस के संस्थापक गुरपतवंत सिंह पन्नू का भी वह बहुत करीबी है। पन्नू भारत में प्रतिबंधित आतंकी है। बता दें कि पंजाब के लुधियाना डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हुए ब्लास्ट मामले की शुरुआती जांच में एजेंसियों को अहम जानकारी मिली है। एनएसजी बॉम्ब स्क्वाड और फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने पाया है कि यहां इस्तेमाल हुए बम में उच्च विस्फोटक मौजूद था। आशंका इस बात की भी जताई जा रही है कि हादसे में जिस शख्स की मौत हुई, उसका ही हाथ वारदात के पीछे था। जांच में सामने आए सभी पहलू अभी तक यही इशारा कर रहे हैं कि मृतक ही साजिश करता था। यह विस्फोट अचानक से हो गया जब बम दुर्घटनावश टॉयलेट के अंदर गिर गया। मृतक के शरीर में से एल्यूमिनियम और प्लास्टिक शार्पनेल्स पाए गए हैं। हालांकि बम में किस चीज का इस्तेमाल किया गया था, इसकी पुष्टि नहीं हो सकी है, क्योंकि ब्लास्ट की वजह से टॉयलेट का वाटर पाइप फटने से अवशेष बह गए। संयुक्त अरब अमीरात ने एक गैर मुस्लिम कपल के लिए पहला सिविल मैरिज लाइसेंस जारी किया है। माना जा रहा है कि अबू धाबी ने खाड़ी देशों में व्यावसायिक हब बन रहे अन्य क्षेत्रों पर प्रतिद्वंद्विता में बढ़त हासिल करने के लिए यह नया आदेश जारी किया है। प्रशासन का मानना है कि इस कदम के जरिए अबू धाबी दुनिया में कुशल और विशेषज्ञ लोगों का पसंदीदा ठिकाना बनेगा।
इस्लाम, ईसाई और यहूदी धर्म के जन्मस्थली पश्चिम एशिया में सिविल मैरिज एक असामान्य बात है और आमतौर पर इसे एक धार्मिक प्राधिकरण के तहत किया जाता है। याद रहे, इससे पहले यूएई के अबू धाबी में गैर मुस्लिमों को नए सिविल लॉ के मुताबिक शादी करने, तलाक देने और बच्चे की संयुक्त कस्टडी हासिल करने का अधिकार दिया गया था। यह इसलिए भी अहम है कि अभी तक अबू धाबी में शादी और तलाक पर कानून अन्य खाड़ी देशों की तरह से इस्लामिक शरिया कानून पर आधारित थे। पिछले साल ही यूएई ने संघीय स्तर पर कई कानूनी बदलाव किए थे। इसमें शराब का सेवन, आपसी सहमति से यौन संबंध बनाने को अपराध की श्रेणी से हटाना और झूठी शान के नाम पर हत्या में नरमी बरतना शामिल है। इस देश की कुल आबादी में करीब नब्बे फ़ीसदी लोग विदेशी है, जबकि कुल आबादी करीब एक करोड़ है। पाकिस्तान ने धर्म संसद में हेट स्पीच मामले को लेकर भारत के विदेश मंत्रालय के प्रभारी उच्चायुक्त को तलब किया है। साथ ही हाल ही में हरिद्वार में आयोजित एक सम्मेलन में अल्पसंख्यकों के खिलाफ हिंसा भड़काने के इरादे से दिए गए कथित नफरत भरे भाषणों पर चिंता व्यक्त की। हरिद्वार में 16 से 19 दिसंबर के बीच वेद निकेतन धाम में आयोजित धर्म संसद में वक्ताओं ने मुसलमानों के खिलाफ कथित तौर पर नफरत फैलाने वाले भाषण दिए थे। इस कार्यक्रम का आयोजन गाजियाबाद में डासना मंदिर के पुरोहित यति नरसिंहानंद ने किया था। मुसलमानों के खिलाफ नफरत भरे भाषणों और हिंसा को बढ़ावा देने के लिए पुलिस की पहले ही नरसिंहानंद पर नज़र है। पाकिस्तान ने भारतीय पक्ष को बताया कि नागरिक समाज और देश के लोगों के एक वर्ग ने कथित घृणास्पद भाषणों को गंभीर चिंता के साथ देखा है। भारत के लिए यह बहुत ही निंदनीय बात है कि न तो आयोजकों ने कोई खेद व्यक्त किया है और न ही भारत सरकार ने उनकी निंदा की है। उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं की है। इसने भारत में मुसलमानों के भाग्य के बारे में एक गंभीर तस्वीर पेश की है। भारत से इन घृणास्पद भाषणों और अल्पसंख्यकों के खिलाफ व्यापक हिंसा की घटनाओं की जाँच करने और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए उपाय करने की उम्मीद की जाती है। पाकिस्तान के मौजूदा प्रधानमंत्री इमरान खान की कुर्सी जाने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और कहा जा रहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ की वापसी होने वाली है। लंदन में रह रहे नवाज़ शरीफ के साथ वहाँ की सेना ने एक सीक्रेट डील की है। खबरों के मुताबिक नवाज़ शरीफ के मुल्क लौटने को लेकर पिछले तीन महीने से रणनीति बनाई जा रही है। पाकिस्तानी सेना तब्दील के नाम पर इमरान खान को सत्ता में लाई थी, लेकिन वो पूरी तरह देश में नीतियों लागू करने में नाकाम रहे। मुल्क में उनके खिलाफ नफरत पैदा हो चुकी है। फौज की भी फजीहत हो रही है। नवाज़ शरीफ नवंबर 2019 से ही लंदन में रह रहे हैं। नवाज़ को फौज के विरोध की वजह से कुर्सी गंवानी पड़ी थी। नवाज़ शरीफ और उनके परिवार के खिलाफ भ्रष्टाचार के केस चल रहे हैं। सूत्रों के अनुसार रणनीति बनी है कि अगले साल नवाज़ शरीफ वापस पाकिस्तान आएँगे। कुछ महीने जेल में बिताने के बाद फौज की दाखिल और अदालत मिलकर नवाज़ के खिलाफ केस को खत्म करेंगे। इसके बाद नवाज़ शरीफ की सत्ता में वापसी का रास्ता साफ़ हो जाएगा। बता दें कि पाकिस्तान की इमरान सरकार बढ़ती महँगाई, बढ़ते कर्ज और कथित कुशासन को लेकर काफ़ी आलोचनाओं का सामना कर रही है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।